नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार लेबर कार्ड आवेदन के बारे में। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि बिहार में अब जो labour card के लिए आवेदन हो रहा है या फिर जो labour card के लिए आवेदन होने वाला है वो जो ऑफलाइन आवेदन होगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले जो यहाँ पे आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन होता था, साथ में यहाँ पे जो CSC होते हैं यानी कि कॉमन सर्विस सेंटर जो होता है उसके माध्यम से भी आप लोगों का जो है ऑनलाइन आवेदन हो जाता था। लेकिन अब जो है ऑनलाइन आवेदन का प्रक्रिया जो है पूरी तरीके से बंद कर दिया गया। अब ना ही CSC के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन होता है और ना ही आप खुद जो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब जो है आप लोगों का labour card के लिए ऑफलाइन आवेदन होगा। अगर आप जो labour card बनवाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको हम जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे labour card के लिए आवेदन करना होगा, किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे फॉर्म भरना होगा, कहाँ से आपको जो यहाँ पे फॉर्म मिलेगा। आज के इस वीडियो में आपको हम पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। साथ में कौन कौन सा कागजात लगाना है, कहाँ आपको जमा करना है, ये सभी जानकारी भी आपको हम देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसके शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जो कुछ इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे बताना चाहता हूँ। यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है कमेंट करते हैं कि सर हमें जो है आवेदन किस प्रकार से करना है, हमारा लिंक कहाँ पे मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें कि जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ उसमें आपको जो प्रॉपर जानकारी दिया जाता है कि यहाँ पे आप लोगों का आवेदन किस प्रकार से होने वाला है, कहाँ से आपको आवेदन करना है, कहाँ से आपको लिंक मिलेगा, कहाँ से आपको फॉर्म मिलेगा। लेकिन जो वीडियो पूरा लोग नहीं देखते हैं, जिसके कारण कि उनको पता नहीं चल पाता है कि हमारा आवेदन किस प्रकार से होगा, किस प्रकार से हमको लिंक मिलेगा, कहाँ से हमको जो यहाँ पे आवेदन करना है। तो ऐसे में जो वो कमेंट करते रह जाते हैं। तो ऐसे में दोस्तों आपको करना क्या है, जो भी वीडियो आप देखते हैं आप वीडियो को पूरा देखिए। तो इस तरीके से जब भी आप वीडियो देखिए तो उसको जो पूरा देखिए, जिससे कि आपको जो किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो और पूरी बातें जो है आपको अच्छी तरीके से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो, आपको जो पूरी जानकारी देते हैं।
तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको जानकारी दें कि किस प्रकार से आपको जो labour card का फॉर्म भरना होगा। उसके बाद आपको जानकारी देंगे कि किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे labour card का फॉर्म मिलेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है labour card का, यहाँ पे पहले क्या होता था दोस्तों कि आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन हो जाता था। लेकिन अभी जो है नए निबंधन के अनुरोध पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो है आप लोगों का एक पीडीएफ ओपन होकर आता है, जबकि यहाँ पे जो पहले जो होता था वो जो यहाँ पे ऑनलाइन हो जाता था। लेकिन अब दोस्तों आप लोग का जो कुछ इस प्रकार से एक पीडीएफ ओपन होकर आएगा, जिसमें कि आपको जो योजनाओं के बारे में जानकारी दी गई है कि क्या क्या योजना चलाए जा रहे हैं, किस प्रकार से आपको लाभ मिलेंगे, ये सभी जो है जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं कि क्या क्या जो है यहाँ पे लाभ मिलता है, कि कौन कौन सी योजना इसके अंतर्गत आती है, कितना जो है लाभ हमको labour card में मिलता है, तो आप जो यहाँ पे पढ़ सकते हैं। आप दोस्तों बात करते हैं कि अभी आवेदन किस प्रकार से हो रहा है। तो आवेदन अभी जो है एक ऑफलाइन फॉर्म के माध्यम से हो रहा है। कि अभी आप यहाँ पे देख पाऊँ कि मैंने जो यहाँ पे फॉर्म ओपन कर रखा है, यहाँ पे आप देख पाऊँ दोस्तों कि यहाँ पे जो आप लोगों का फॉर्म ओपन होकर चलाया है, जो कि labour card के लिए यहाँ पे फॉर्म बनाया गया है। यहाँ पे अब जो है ऑफलाइन ही आप लोगों का आवेदन होने वाला है और इसी फॉर्म के माध्यम से जो है आप लोगों का आवेदन होने वाला है। फॉर्म कहाँ पे मिलेगा इसके बारे में हम आपको जो आगे जानकारी देने वाले हैं। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे अपना जो फोटो लगा देना है, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर जो है ऑनलाइन यहाँ पे आवेदन नहीं हो रहा है, तो हमें जो है ऑफलाइन किस प्रकार से आवेदन करना है labour card के लिए, और अगर जो यहाँ पे ऑफलाइन आवेदन करना है तो हमें फॉर्म कहाँ से मिलेगा, क्योंकि फॉर्म जो है सभी लोगों को नहीं मिल पा रहा था। तो मैंने जो यहाँ पे सोचा कि एक वीडियो बनाकर आपको पूरी जानकारी देते हैं कि किस प्रकार से आप लोग का जो है फॉर्म मिलेगा, किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे फॉर्म भरना है, कौन कौन सा कागजात लगाना है और कहाँ पे आपको जो फॉर्म जमा करना है। तो पूरा जो है आपको यहाँ डिटेल हम बताने वाले हैं। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो जाएगा लेकिन आपको वीडियो पूरा देखना है। तो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले जो आपका यहाँ पे नाम डालना है, यहाँ पे दोस्तों आपको जो है नया एक फोटो लगाना है जो कि हाल फिलहाल का फोटो हो, तो यहाँ पे आपको एक फोटो लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट लिखना है, जो भी आप लोगों का डिस्ट्रिक्ट होगा वो लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे शहरी क्षेत्र से आते हैं या फिर ग्रामीण, तो यहाँ पे आपको टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना प्रखंड लिख देना है। उसके बाद ग्राम पंचायत का नाम लिख देना है, अगर वार्ड है तो वार्ड नंबर यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद परमानेंट एड्रेस आप लोगों को जो यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद आपका जो वर्तमान एड्रेस होगा वो जो है आप लोगों को यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद नीचे आइएगा दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले जो है पिता का नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे देना है, आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन बताना है कि यहाँ पे आप लोग कहाँ तक पढ़े लिखे हैं। मैट्रिक अगर पास है तो यहाँ पे टिक कर सकते हैं, मैट्रिक अगर नहीं पास है तो यहाँ पे टिक कर सकते हैं। अगर साक्षर है यानी कि सिर्फ जो आप पढ़ना लिखना जानते हैं तो यहाँ पे आपको जो है टिक कर देना है। उसके बाद अपना कास्ट यहाँ पे डालना है, तो जनरल, बीसी, ईबीसी जो भी आप आते हैं यहाँ पे डाल सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे कोई भी आवेदन कर सकता है, जनरल से भी है तो भी आप जो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो है मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद लिंक यहाँ पे आप लोगों को डालना होगा, महिला पुरुष जो भी होंगे यहाँ पे आप लोग जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद वैवाहिक स्थिति यहाँ पे डालना है, मैरिड या फिर अनमेरिड जो भी होगा यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद अगर आपके पास जो है ईसीआई नंबर होगा तो आप जो यहाँ पे डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो इसको जो छोड़ दीजिएगा, कोई ज़रूरी यहाँ पे नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ आता है जो कि सभी को यहाँ पे भरने में प्रॉब्लम आती है कि यहाँ पे बताया गया उन नियोजकों का नाम एवं पता जिनके लिए पिछले बारह महीने में कार्य किया गया है। यानी कि दोस्तों अगर आप जो यहाँ पे लेबर हैं तो कहीं ना कहीं आप जो है काम किए होंगे, तो आपने जो पिछले 12 साल में जिन जिन जगहों पे काम किया है उनका जो है यहाँ पे आपको डिटेल देना है। जैसे कि अगर जो उनका लाइसेंस नंबर है आपको पता है तो ये वो लिख देना है, नियोजक का नाम और पता यहाँ पे लिख देना है कि कहाँ आपने काम किया था, उनका नाम क्या था वो आपको यहाँ पे लिख देना है, कार्य स्थल यहाँ पे लिख देना है कि कहाँ आपने काम किया था वो आपको यहाँ पे लिख देना है, क्या काम किया था वो यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद कब से कब तक आपने वहाँ पे काम किया वो लिख देना है, कुल अवधि यानी दिन वहाँ पे काम किया था वो जो है आपको यहाँ पे लिख देना है। दोस्तों आपको बता दें कि कम से कम आप जो है बारह महीने कहीं पे काम किए होने चाहिए तभी आप जो यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको जो सिग्नेचर करवाना है, जिनका भी आप नाम डाल रहे हो उनका जो है यहाँ पे सिग्नेचर करवाना होगा, और अगर दो तीन जगहों पे काम किए हैं तो इसी प्रकार से आपको जो यहाँ पे भर देना होगा। उसके बाद आपको नीचे करना है, यहाँ पे आपको जो अपना बैंक अकाउंट डिटेल डालना है जिसमें कि आप लोग को पैसा मिलेगा, जो राशि यहाँ पे दिया जाता है, जो भी labour card को यहाँ पे सहायता दिया जाता है उसका पैसा। तो यहाँ पे बैंक का नाम सबसे पहले आपको लिख देना है, बैंक का ब्रांच का नाम लिख देना है, अकाउंट नंबर लिख देना है, आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज और जानकारी देते हैं कि यहाँ पे आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन होगा, जब आप यहाँ पे आवेदन भरने जाइएगा तो वहाँ पे आप लोगों का जो पचास रुपया लगने वाला है, यानी कि पचास रुपया आपको वहाँ पे पे करना होगा तभी आप लोगों का जो यहाँ पे आवेदन होगा।
अब ये राशि जो लिया जाता है, यहाँ पे यहाँ पे देख पाऊँ कि यहाँ पे साफ साफ जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे आप जिनको भी पैसा दीजिएगा, जैसे कि आप डायरेक्ट श्रम अधीक्षक के पास जो है अपना फॉर्म जमा कीजिएगा तो उनका जो यहाँ पे टिक कर दीजिएगा। अगर आप जो है श्रम परिवर्तन पदाधिकारी के पास जो है फॉर्म जमा कीजिएगा तो उनको पैसा दे दीजिएगा, वो यहाँ पे आपको टिक कर देना है। उसके बाद पंचायत रोजगार सेवक को अगर आप पैसा देते हैं तो उनको जो यहाँ पे टिक कर देना है। जिनको भी आप यहाँ पे पैसा देते हैं जब आप फॉर्म भर रहे हैं तो वो जो है आपको यहाँ पे टिक कर देना है और यहाँ पे लिख देना है कि आपको दिया गया या फिर नहीं दिया गया। उसके बाद यहाँ पे पूछा जाएगा दोस्तों, क्या आवेदक यदि पूर्व से ही किसी अन्य कल्याण बोर्ड के सदस्य हैं तो यहाँ पे अगर आप कहीं और labour card बनवाए हुए हैं तो यहाँ पे यस या नो करना है, तो यहाँ पे नो कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको जो घोषणा करना है, घोषणा में आपको जो अपने परिवार का सदस्य का नाम लिखना है, उनका संबंध, उम्र, उसके बाद उनका जो है नाम यहाँ पे लिख देना है, जो भी जिनको आप जो यहाँ पे चिन्हित करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे राशि आप लिख देंगे कि कितना परसेंट जो उनको मिलना चाहिए। अगर किसी प्रकार का आपको जो यहाँ पे कुछ परेशानी हो जाता है तो कितना परसेंट उनको पैसा मिलना चाहिए वो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो डेट डाल देना है, प्लेस डाल देना है, प्लेस में आपका जो डिस्ट्रिक्ट का नाम रहेगा। उसके बाद ये जो आप लोगों को छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देना है और यहाँ पे भी आप लोगों का सिग्नेचर कर देना है, ऊपर आपको यहाँ पे छोड़ देना है। उसके बाद नीचे जो है दोस्तों ये आपको कुछ भी नहीं करना, ये जो है आपको यहाँ पे ले जाकर जमा सिर्फ कर देना है। अब दोस्तों ये जो फॉर्म आप जमा कीजिएगा, ये फॉर्म आपको जमा कहाँ पे करना है वो आपको हम जानकारी देते हैं। तो जमा करने के लिए जैसे ही आप यहाँ पे आइएगा दोस्तों, सबसे पहले इस वेबसाइट पे चले आना है। ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका लिंक आपको कहाँ पे मिलेगा मैं आपको जानकारी दे दूंगा। वेबसाइट पे आने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, नए निबंधन के अनुरोध पर क्लिक कीजिएगा तो ये जो है आप लोग का पीडीएफ फिर से ओपन होकर चला आएगा। आपको नीचे करना है। नीचे करने के बाद यहाँ पे आप देख पाओगे दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको जो यहाँ पे दिखाई दे देता है। आपका जो भी जिला पड़ता है उसमें जो है आप लोगों का जिला श्रम अधीक्षक कौन है वो जो यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा, उनका मोबाइल नंबर मिल जाएगा, कार्यालय का पता यानी कि उनका जो ऑफिस है वो कहाँ पे, यानी कि श्रम अधीक्षक का जो ऑफिस होता है वो आप लोगों के जिले में कहाँ पे है वो जो है आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। तो आपको देख लेना है। मान लीजिए कि आप जो है गोपालगंज जिले से आते हैं या फिर सिवान जिले से आते हैं तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि आपको बताया गया है कि श्रम अधीक्षक का कार्यालय समाहरणालय परिसर गोपालगंज, यानी कि गोपालगंज समाहरणालय में जो है आप लोगों का यहाँ पे श्रम अधीक्षक का ऑफिस है, तो वहां पे जाकर आपको जो है इसको जमा करना होगा। तो ये जो है ऑफलाइन आप लोगों का जमा होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप जो है इस फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं तो ये फॉर्म आपको कहाँ पे मिलेगा, इस वेबसाइट का लिंक आपको कहाँ पे मिलेगा, उसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, आपको जो गूगल में टाइप करना है ytrishi। जैसे आप ytrishi type कीजिएगा कुछ इस प्रकार से आपको जो ये वेबसाइट आ जाएगा। ऊपर में जो वेबसाइट मिल रहा है उस पर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपका जो एक वेबसाइट ओपन होकर चला आएगा, जिसमें कि आपको जो एक पोस्ट मिलेगा। किस प्रकार से आपको यहाँ पे पोस्ट मिलेगा उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। तो कुछ इस प्रकार से जो है आपका ये वेबसाइट ओपन होकर चला आएगा। आपको करना क्या है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देख पाओगे बिहार लेबर कार्ड अप्लाई 2021, तो आपको जो इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते तो एक जो है आप लोगों का पोस्ट ओपन होकर चलाएगा, जिसमें कि आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कि किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे आवेदन करना है। जो मैंने यहाँ पे वीडियो में जानकारी दिया वो सभी जानकारी आपको जो यहाँ पे मिल जाएगी। आपको नीचे करना है। नीचे करने के बाद सबसे नीचे आपको जो यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा दोस्तों कि कौन कौन सा जो डॉक्यूमेंट आप लोगों को लगने वाला है। सबसे मेन जो आप लोगों का यहाँ पे है वो यहाँ पे आपको मिल जाता है कि आपका जो आधार कार्ड का छाया प्रति, पासबुक का छाया प्रति, दो फोटो लगने वाला है, आवासीय प्रमाण पत्र लगने वाला है, उम्र प्रमाण पत्र लगने वाला है, घोषणा पत्र लगने वाला है। तो घोषणा पत्र जो है आपको इसी में मिल जाएगा, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद नियोजन द्वारा नब्बे दिन जो है कार्य का प्रमाण पत्र, यानी कि अगर आप जो है वहाँ पे नब्बे दिन काम किए हैं तो उसका जो प्रमाण पत्र आप लोगों को जो है यहाँ पे देना होगा। ये चीज़ आपको जो है यहाँ पे ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पे नियोजन प्रमाण पत्र अगर आपके पास नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। आप जो है फॉर्म सीधा भर कर ले जाइएगा, वहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे आप देख पाओगे आवेदन फॉर्म डाउनलोड करें, तो यहाँ पे क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। आपका जो ये फॉर्म है वो जो है डाउनलोड हो जाएगा और इसका लिंक जो है, ये फॉर्म का लिंक भी और इसका जो इस पोस्ट का लिंक भी आप लोगों को जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। आपको सर्च करना है Rishikesh kumar, तो हमारा जो है टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहां पे ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे भी इस पोस्ट का आपको जो है लिंक मिल जाएगा, वहां से भी डायरेक्ट आप जो है क्लिक करके आ सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपको जो यहाँ पे फॉर्म भरना हो 2021 में आप जो है मात्र सिर्फ यही जो है आप लोगों का एक रास्ता है अब जो है अपना labour card बनवाने के लिए। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट कर रहे थे, इसलिए मैंने जो यहाँ पे आपको जानकारी दे दिया है। अब ऑनलाइन तरीका नहीं है, अब आपको ऑनलाइन के चक्कर में नहीं पड़ना है। फिलहाल जो है यहाँ पे ऑफलाइन ही चल रहा है। ऑनलाइन अगर शुरू होता है तो मैं जो है आपको पूरा वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा।
I hope दोस्तों मैंने आपको जानकारी दी कि किस प्रकार से आपको जो यहाँ पे labour card के लिए आवेदन करना है, किस प्रकार से आपको फॉर्म मिलेगा, कहाँ से आपको जो फॉर्म डाउनलोड करना है और कौन कौन से कागजात लगा के कहाँ पे आपको जमा करना है, सब कुछ मैंने आपको जानकारी दे दिया है। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।